Hello मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, तो आज हम करने जा रहे हैं Mathematics की worksheet नंबर 59 और class 10। आज की worksheet स्टार्ट करने से पहले डेट ज़रूर मेंशन करेंगे अपने नेम और क्लास टीचर के नेम के साथ। सो आज की worksheet का टॉपिक क्या है? टॉपिक है कन्वर्जन ऑफ सॉलिड्स। जब आप सॉलिड फिगर्स का कन्वर्जन करते हैं, मतलब आप एक शेप से दूसरी शेप में किसी सॉलिड फिगर को चेंज करते हैं, ठीक है, तो उसके बारे में हम यहाँ पे समझेंगे। सबसे पहले आपको बोला गया कि conversion of solid from one shape to another, ठीक है। आप देख सकते हैं कि फर्स्ट फिगर then ये सेकेंड फिगर तक जब चेंज हुई है तो उसकी शेप क्या हो गई, चेंज हो गई है। A solid object, example wax, iron etcetera, is often heated to make it liquid and then cooled in a container with different shape, change the shape of solid. In this process the shape is changed but the volume remains same. So यहाँ पे आपको क्या बोला गया है कि एक सॉलिड ऑब्जेक्ट को हीट किया है, गर्म किया है और लिक्विड फॉर्म में चेंज करने के बाद जब हम कंटेनर में से कूल करते हैं, ठंडा करते हैं, सो क्या होता है इन दोनों प्रोसेस के बाद हमने जिस कंटेनर में डाला है उस शेप का ये हो गया है, ठीक है। तो इसने अपनी शेप चेंज कर ली है। यहाँ आप देख सकते हैं कि इसकी शेप क्या थी और एंड में आप देख सकते हैं कि इसकी शेप क्या हो गई है, ठीक है। सो ये शेप चेंज कर रहा है, क्यूब से क्या बन गया, एक सिलेंड्रिकल शेप में आ गया। ओके, then आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन दिए गए हैं, चलिए इन्हें भी देख लेते हैं। फर्स्ट यहाँ पे आपको दिया गया हेमिस्फीयर, ठीक है। हेमिस्फीयर आपको बोला गया है कि एग्जाम्पल फर्स्ट में a hemispherical tank full of water is emptied by a pipe at the rate of 3 की पावर 4/7 लीटर्स पर सेकेंड। सो यहाँ पे आपको बोला गया कि एक हेमिस्फेरिकल टैंक है, ठीक है, जो कि पानी से भरा हुआ है और जिसका पानी एम्प्टी खाली किया गया है एक पाइप के थ्रू, जिसका यहाँ पे आपको दिया गया है कि पर सेकेंड जो रेट है, मतलब ये ट्रांसफ़र करने का, वो है 3 की power 4/7। How much time will it take to empty half the tank if it is 3 metre in diameter. बोला गया है कि अगर इसका डायमीटर गिवन है आपको कि 3 मीटर है, सो आपको बताना है कि कितना टाइम लगेगा इसको हाफ करने में, ठीक है, empty half the tank. Okay, so यहाँ पे आपको बताना है, आंसर है आपका कि diameter of hemispherical tank, hemispherical tank का डायमीटर कितना है, 3 metre. Radius of the hemispherical tank, और रेडियस कितना हो जाएगा, तो आप इसका हाफ कर देंगे, सो 3/2 हो जाएगा, ठीक है, इसका half. Then volume of the tank, volume of the tank जो है इसका निकालने के लिए आप देख सकते हैं कि ये क्या है, हेमिस्फीयर है, ठीक है।
सो अकॉर्डिंग टू this आपको फॉर्मूला अप्लाई करना है 2/3 पाई are cube. अब इसमें आप वैल्यूज़ पुट करेंगे, पाई की वैल्यू लिखेंगे, ठीक है, 2/3 पहले, फिर पाई की वैल्यू, then are जो है आर का क्यूब है तो यहाँ पे आपका रेडियस कितना है 3/2, सो इसका क्यूब कर देंगे। Then आप सारी वैल्यूज़ को लिखेंगे और जो वैल्यूज़ कैंसिल होगी उन्हें कैंसिल करेंगे। आफ्टर this जो लेफ्ट वैल्यूज़ हैं उनको आप क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। सो आपका आंसर आ जाएगा 99 अपॉन में 14 metre cube. Okay, so volume है तो आपको यहाँ पे क्यूब में आएगा आपका answer. Then so the volume, आप क्या देखेंगे कि सबसे पहले यहाँ पे एक और स्टेप है, उसमें क्या है कि 99 अपॉन में 14 जो है आप मल्टीप्लाई करेंगे 1000 लीटर्स से, ठीक है। सो यहाँ पे आपका आंसर कितना आ जाएगा 99,000 अपॉन में 14 लीटर्स, ठीक है। ये लीटर्स में कन्वर्ट है आपका यहाँ पे जो वैल्यू है। सो यहाँ पे आप क्या करेंगे कि so the volume of the water, जो पानी है, ठीक है, उसकी वॉल्यूम टू बी एम्प्टेड क्या होगी 1/2, ठीक है। यहाँ पे बोला गया है, अगर आप ध्यान से देखें तो बोला गया है कि take to empty half the tank, ठीक है। सो यहाँ पे आपने इसको 1/2 मल्टीप्लाई 99,000 अपॉन में 14, ठीक है, इस वैल्यू को लिखा है। ये लीटर्स में हो गया, ठीक है, क्योंकि यहाँ मीटर क्यूब में दिया था, फिर हमने लीटर में चेंज किया, then हमने यहाँ पे हाफ से मल्टीप्लाई किया, सो आंसर आ गया 99,000 अपॉन में 28 लीटर। Then आपको बोला गया कि time taken to take out 3 की power 4/7 litre of water. So यहाँ पे 1 सेकेंड लगा है, ठीक है, बोला गया कि 1 सेकेंड का यहाँ पे टाइम टेकन आपको गिवन है, ठीक है। Then आपको बोला गया कि time taken to take out 1 litre of water, तो 1 लीटर का यहाँ पे आपको बोला गया कि 1 लीटर का अगर हम निकालें तो क्या होगा, 1 मल्टीप्लाई 7 अपॉन में 25। सो आपको बोला गया time taken to take out 99,000 upon में 28 लीटर ऑफ वाटर। तो यहाँ पे आपको इसका टोटल बताना है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे जो अभी आपने सॉल्व किया यहाँ से क्या करेंगे, 7 अपॉन में 25 मल्टीप्लाई 99,000 अपॉन में 28। सो इसको जब सॉल्व करेंगे सो आपका आंसर आ जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं 693 और 000 अपॉन में 70। ओके, सो यहाँ पे कितना हो जाएगा 6,93,000 अपॉन में 70, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 990 सेकेंड। ओके, अगर इसे आप मिनट में देखेंगे तो क्या हो जाएगा 990 अपॉन में 60 मिनट, ठीक है। 60 से आप इसे डिवाइड कर देंगे, सो 16.5 मिनट में आपका यहाँ पे आंसर आ गया। Then आपको जो सेकेंड एग्जांपल गिवन है वो क्या है, वो है कि आपको यहाँ पे सिलेंडर से सिलेंडर ही में चेंज कर देखेंगे आप कि चेंज होती हुई फिगर दिख रही है, बट यहाँ पे दोनों सिलेंडर में थोड़ा अंतर है।
बोला क्या गया एग्जाम्पल में, a copper rod of diameter 1 centimetre and length 8 centimetre is drawn into a wire of length 18 metre of uniform thickness, find the thickness of the wire. तो यहाँ पे आपको बोला गया कि एक कॉपर रॉड है जिसका डायमीटर 1 सेंटीमीटर है एंड लेंथ 8 सेंटीमीटर, जिसकी लेंथ 8 सेंटीमीटर है, is drawn into a wire of length, ठीक है, जो कि एक wire of length 18 metre of uniform thickness, find the thickness of the wire. तो आपको यहाँ पे वायर की थिकनेस बतानी है। चलिए इसे देख लेते हैं। वॉल्यूम ऑफ रॉड इक्वल होगा वॉल्यूम ऑफ वायर, ठीक है, क्योंकि ये दोनों जो है सेम, जैसा भी आपने कन्वर्जन पढ़ा तो ये कन्वर्जन ही किया गया है कि सेम चीज़ से जो है चेंज करके हमने कुछ और फॉर्म किया है। सो वॉल्यूम तो सेम ही होगी रॉड की और वायर की। सो यहाँ पे आपको बोला गया है the volume of the rod, volume of the rod जो है वो यहाँ पे सिलेंड्रिकल शेप है तो पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। सो यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे आप देखेंगे कि जो आर है, ठीक है, यहाँ पे क्या है, सॉरी पाई are आपका 1/2 स्क्वायर और 8, ठीक है। तो आप देख सकते हैं 8 क्या है यहाँ पे हाइट है, और जो आर है, ठीक है, वो रेट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 1 आपको क्या गिवन है, डायमीटर गिवन है, ठीक है, और डायमीटर का अगर आप हाफ कर देंगे तो 1/2 हो जाएगा, तो यहाँ पे 1/2 का आपने स्क्वायर कर दिया। ओके, सो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये क्या होगा, 2 पाई, ठीक है, 2 से 8 कैंसिल हो जाएगा। Then जो है आप इन सारी वैल्यूज़ को सॉल्व करेंगे, सो 2 पाई और सेंटीमीटर क्यूब यहाँ पे वैल्यू बचेगी। Then जो आप देखेंगे the length of the new wire, new wire की जो लेंथ है वो कितनी बचेगी, of the same volume, same volume जो है इसको लेके 18 मीटर जो है यहाँ पे आप देखेंगे कि 1800 सेंटीमीटर, ठीक है, सेंटीमीटर में यहाँ पे चेंज कर दिया। If r is the radius, अगर आर यहाँ पे रेडियस है इन सेंटीमीटर, आपको बोला भी गया ब्रैकेट में, of cross section of the wire its volume cylinder. So यहाँ पे volume pi r square h, ठीक है, तो पाई आर का स्क्वायर और यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा 1800 सेंटीमीटर क्यूब। सो यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ वायर जो है वॉल्यूम ऑफ रॉड के बराबर है, therefore pi multiply r square multiply 1800 equal 2 pi. So यहाँ पे आर स्क्वायर जो है वो इक्वल किसके हो जाएगा, 2 अपॉन में 1800। सो ये किसके इक्वल हो जाएगा, 1 अपॉन में 900, then equal 1 upon में 3 multiply 3 multiply 10 multiply 10। So यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो ये क्या हो जाएगा, ये यहाँ पे हो जाएगा 1 अपॉन में 30 सेंटीमीटर। ओके, सो यहाँ पे आपको पता है ना स्क्वायर दिया गया है आपको, सो इसी को सॉल्व करने के लिए यहाँ पे 3 2 टाइम्स और 10 2 टाइम्स है, ठीक है।
सो इसके बाद जो है आप देखेंगे, so the diameter of the cross section, the thickness of the wire, ये क्या हो जाएगा 2 मल्टीप्लाई 1 अपॉन में 30। सो इसको सॉल्व करेंगे, 2 से 30 कैंसिल होगा तो 1 अपॉन में 15 सेंटीमीटर। डिवाइड करेंगे 1 को 15 से तो ये पॉइंट में आंसर आ जाएगा 0.67 mm अप्रॉक्स, ठीक है। सो अप्रॉक्स में आप आंसर लिखेंगे। Then आपको थर्ड एग्जाम्पल जो दिया गया है वो है कोन से स्पेयर में जो है आपने फिगर को चेंज किया तो क्या हो जाएगा। एग्जाम्पल है a cone of height 24 centimetre and radius of base 6 centimetre is made up of modelling clay. A child reshapes it in the form of a sphere. Find the radius of the circle. So यहाँ पे आपको क्या बोला गया, आपको मॉडलिंग क्ले, जैसे क्ले होता है ना, बच्चे उसकी शेप चेंज करते रहते हैं, वैसे यहाँ पे चेंज की है शेप, तो आपको यहाँ पे रेडियस बताना है स्पीयर का, ठीक है। सबसे पहले आपको गिवन क्या है, गिवन है वॉल्यूम ऑफ कोन, कोन की वॉल्यूम और जो वॉल्यूम है यहाँ पे इक्वल हो जाएगी, volume of cone equal volume of sphere, ठीक है। दोनों की वॉल्यूम इक्वल है, क्यों इक्वल है, क्योंकि यहाँ पे आपको बोला गया ना कि मॉडलिंग क्ले है, इससे शेप चेंज की है और वॉल्यूम सेम है। तो वॉल्यूम ऑफ कोन, इसका यहाँ पे हम देखेंगे कि वॉल्यूम ऑफ कोन में आपको 24 सेंटीमीटर हाइट दे रखी है, then radius of cone जो है वो है 6 सेंटीमीटर। वॉल्यूम ऑफ कोन निकालने का जो फॉर्मूला है वो अप्लाई करेंगे, 1/3 pi multiply r square multiply h, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या देखेंगे, 1/3 पाई लिखेंगे, आर की वैल्यू और एच की वैल्यू, और जब इसे सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा आपका 288 pi centimetre cube. Then volume of sphere निकालेंगे तो इसमें क्या होगा, if r is the radius of the sphere, r जो है वो रेडियस है स्फीयर का, then its volume, तो उसकी वॉल्यूम क्या होगी 4/3 पाई are cube. सो यहाँ पे आप क्या करेंगे, now volume of cube जो है वॉल्यूम ऑफ स्फीयर के इक्वल लिख लेंगे। यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ कोन आप निकाल चुके हैं, ठीक है, तो ये लिखेंगे और वॉल्यूम ऑफ स्फीयर जो है उसका फॉर्मूला लिखेंगे। अब आपको पता है कि दोनों की वॉल्यूम सेम है, इसलिए हमने यहाँ पे इक्वल में रखा है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे पाई से पाई डायरेक्ट कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, इस पाई से इस पाई को हम कैंसिल कर देंगे। Then यहाँ पे आप देखेंगे कि क्या बचा, 4/3 बचा और आर जो है इसका क्यूब बचा। 4/3 इस साइड आ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, 3/4 हो जाएगा। Then are का क्यूब है, ठीक है। सो आप जो है यहाँ पे जब इसे सॉल्व करेंगे तो आप देख सकते हैं कैंसिल होंगी वैल्यू, मल्टीप्लाई होंगी तो 72 मल्टीप्लाई 3। Then cube करना है आपको आर का, तो आप देखेंगे कि यहाँ पे 72 का आप क्या कर देंगे, एलसीएम निकाल सकते हैं और इससे यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी 3 की पावर 3 मल्टीप्लाई 2। सो यहाँ पे रेडियस कितना हो जाएगा, 3 मल्टीप्लाई 2 इक्वल 6, ठीक है। तो रेडियस की वैल्यू आ गई 6।
Now अब आप देख सकते हैं therefore the radius of the sphere is 6 centimetre. So radius आ गया 6 सेंटीमीटर। अब इसके बाद आपको ट्राई your self में दो क्वेश्चन दिए गए, चलिए इन्हें भी देख लेते हैं और सॉल्व कर लेते हैं। इसके अलावा कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर्स, ये भी मैसेज गिवन है आपको। To stay safe in the fight against COVID-19 wear a mask. Mask ज़रूर पहने, इस वक्त कोविड जो है वो बहुत ज़्यादा फैल रहा है, जिसकी वजह से आपको बहुत खास ध्यान रखना है और मास्क को हमेशा पहन के रखना है जब भी आप बाहर निकलते हैं या किसी से मिलते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें आपको बोला गया है कि a metallic sphere of radius 4.2 centimetre is melted and recast into the shape of cylinder. एक मेटेलिक स्फीयर है जिसको हमने सिलेंडर शेप में जो है कन्वर्ट किया है। जब ये स्फीयर था तो 4.2 जो है इसका सेंटीमीटर क्या था, रेडियस था। अब इसका रेडियस 6 सेंटीमीटर हो गया है, ठीक है, सिलेंड्रिकल शेप में। Find the height of the cylinder, तो आपको सिलेंडर की हाइट बतानी है। ओके, सो यहाँ पे आपको सॉल्यूशन दिया गया है कि since sphere is melted into a cylinder, sphere को हमने सिलेंड्रिकल शेप में मेल्ट कर दिया, ठीक है, एक शेप से दूसरी शेप में हमने मेल्ट करके चेंज कर दिया। So volume of sphere और वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर सेम होगा, ठीक है, क्योंकि आपने सेम चीज़ को यूज़ किया है दूसरी शेप में कन्वर्ट करने में। वॉल्यूम ऑफ स्फीयर जो है यहाँ पे आप देखेंगे कि इसमें रेडियस आपको जो है गिवन है 4.2 सेंटीमीटर। वॉल्यूम ऑफ स्फीयर निकालने के लिए 4/3 पाई are cube का फॉर्मूला यूज़ करेंगे। Then आप क्या करेंगे, यहाँ पे 4/3 पाई और आर जो है यहाँ पे आर का क्यूब, are की वैल्यू डालेंगे। Okay, then volume of cylinder, volume of cylinder निकालने के लिए रेडियस डालेंगे 6 सेंटीमीटर और हाइट है जो आपका यहाँ पे h, ठीक है, इसे h मान लेंगे, let h centimetre. Volume of cylinder जो है पाई आर स्क्वायर एच लिखेंगे। सो यहाँ पे आर क्या है 6 आप देखेंगे कि 6 सेंटीमीटर था तो 6 लिखेंगे और जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 36 पाई एच, ठीक है। Now volume of sphere, now अब जो है आपको वॉल्यूम ऑफ स्फीयर और वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर इक्वल है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर जो हमने निकाली है वो लिखेंगे और यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ स्फीयर जो है इसका फॉर्मूला लिखेंगे और जो वैल्यूज़ हमें पता है वो पुट करेंगे। जब इसे सॉल्व करेंगे तो हम क्या देखेंगे कि सिर्फ एच हमें नहीं पता है, बाकी सभी वैल्यूज़ पता है, तो हम एच जो है उसे एक साइड रखेंगे और बाकी सभी वैल्यूज़ एक साइड लेके आ जाएंगे। Then इसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे क्यूब है, ठीक है, तो ये लिखेंगे और इसके बाद आप इसे सॉल्व करेंगे तो एंड में आंसर आपका आ जाएगा 2.744 सेंटीमीटर। सो ये सॉल्यूशन प्रोसेस है, ये आप खुद करके देखें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा है, आपको इससे प्रैक्टिस भी होगी, ठीक है। Then इसके बाद जो है हम क्या देखेंगे, hence height of cylinder equal 2.744 centimetre. Then इसके बाद सेकंड क्वेश्चन दिया गया, farmer connects a pipe of internal diameter 20 centimetre from a canal into a cylindrical tank in her field which is 10 metre in diameter and 2 metre deep in if water flows through the pipe at the rate of 3 kilometre hour, in how much time will the tank be filled? So answer देख लेते हैं इसका। यहाँ पे बोला गया कि let length of pipe for filling whole tank be HM, so volume of pipe equal volume of tank. Volume of pipe और वॉल्यूम ऑफ टैंक यहाँ क्या होगा, इक्वल होगा। सो इसके बाद वॉल्यूम ऑफ पाइप आप क्या करेंगे, pipe is in form of cylinder, pipe किस फॉर्म में है, सिलेंड्रिकल शेप में है, वेयर जहाँ पर आप यहाँ पे लेट कर लेंगे हाइट h metre और डायमीटर है 20 सेंटीमीटर। सो रेडियस क्या होगा, डायमीटर का हाफ कर देंगे आप, तो 20 अपॉन में 2 ये हो जाएगा 10 सेंटीमीटर। Then यहाँ पे 10 जो है, यहाँ पे आप देखेंगे कि 10 सेंटीमीटर है, तो इसे आप मीटर में चेंज करेंगे तो 1/100 जो है इसे आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, 0 से 0 एक कैंसिल होगा, सो 1/10 मीटर। वॉल्यूम ऑफ पाइप इसको निकालेंगे, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर देखेंगे दोनों इक्वल होते हैं, तो यहाँ पे पाई are square h, then यहाँ पे आर की वैल्यू 1/10 स्क्वायर, ठीक है। सो यहाँ पे जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा pi h 100। Volume of tank, अब वॉल्यूम ऑफ टैंक निकालेंगे कि tank is in form cylinder where जहाँ पर आपको डायमीटर 10 मीटर दिया गया है, रेडियस जो है इसका हाफ कर देंगे तो 5 मीटर हो जाएगा, हाइट है 2 मीटर, वॉल्यूम ऑफ टैंक जो है वो होगा पाई are square H, तो जो वैल्यूज़ पता है जैसे आर की वैल्यू वो लिखेंगे और एच की वैल्यू, जब इसे सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा 50 पाई। Then now यहाँ पे आपको बोला गया है कि volume of pipe volume of tank के इक्वल है, तो यहाँ पे आप अभी जो आपने वैल्यू निकाली थी पाई एच अपॉन में 100 ये लिखेंगे और यहाँ पे 50 पाई, ठीक है। इन दोनों वैल्यूज़ को साथ में लिखेंगे, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा। Then यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे आप देखेंगे कि कुछ ऐसा आ जाएगा h equal 50 pi multiply 100 upon में पाई, ठीक है। सो इसमें आप क्या करेंगे, इसमें जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो h की वैल्यू आ जाएगी 5 किलोमीटर, ठीक है। पहले मीटर में आएगी तो इसे किलोमीटर में चेंज कर लेंगे। Now water is pipe flows at rate 3 kilometre per hour. So यहाँ पे आपको बोला गया कि 3 kilometre travel in pipe in 1 hour, एक घंटे में, ठीक है। तो 1 kilometre travels in pipe in 1/3 hour. So 5 kilometre travels in pipe in 5 upon में 3 आवर.
जब इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो किससे करेंगे, 60 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये वैल्यू जो है कैंसिल होंगी, तो यहाँ पे क्या बचेगा, 5 मल्टीप्लाई 20 मिनट्स, सो यहाँ पे 100 मिनट्स आ गया। So in 100 minutes the tank will be filled, ठीक है, 100 मिनट्स में ये टैंक क्या होगा, फिल हो जाएगा। सो ये क्वेश्चन थोड़ा लंबा था, I hope so आपको समझ आया होगा। कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसी लगी, और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक सब्सक्राइब शेयर करें, जिससे और भी बच्चे हमसे जुड़ सकें। Thank you.